पिथमपूर शेत्र के गाउं में कुए में मिली बालक की लाश बड़ी मशकत से गोता खोरों ने निकाला शव परिजुनों ने जताई हत्या की आशंका मालवा मिरल के लिए पिथमपूर से आमेत त्रिवेदी की खबर पिथमपुर अध्योगीक शेत्र के गाउं गवला में आज 13 वर्षिय बालक की लाश कुए में पाई गई फायर प्रिगेट और नगरपारिका के कर्मियों ने बड़ी मशकत से कुए से बालक के शव को बहार निकाल कर पुलिस को सौप दिया पिथमपुर पुलिस के अनुसार 13 वर्षिय विकास सिंग का शव ग्राम गवला की किनारे स्थित कुए में पाया गया बालक रविवार की शाम को अपने घर से दूद लेने का कहकर निकला था लेकिन देर रात तक जब गर नहीं लोटा तो परिजनों ने ढूड़ना शुरू कर दिया पर उसका कोई सुराग नहीं मिला सुमवार सुबग गाउं में उस वक्संसनी फैल गई जब लोगों ने बालक के कपड़े और दूद का केन कुए किनारे पड़े देखकर कुए में जहाका और उसका शव पानी में तेरता दिखा पानी के गहराई अधिक होने के कारण पहले पानी को पंपों द्वारा निकाला गया फिर गोता खोरों ने उसे बाहर निकाला बालक के परिजन जगदीश ने बताया साम को नहीं देखे था बैट्रियाटिस सब देख लिया था आज पास टोटल बैट्रियाटिस सब दूर देख लिया खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाएं